अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम लोग WordPress की थीम के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले जो है डी से ज़ैम कंट्रोल ओपन करना है आपने और यहाँ से अपने अपाचे और माई एसक्यूएल को स्टार्ट कर लीजिएगा। देन न्यू ब्राउज़र में जाके लेट मी स्टार्ट दिस, दोनों को स्टार्ट करते हैं। मिनिमाइज़ करें, वेब ब्राउज़र में जाएं। वेब ब्राउज़र में यहाँ पर आपने लिखना है local host slash one lady army, मेरी जो वेबसाइट का नाम था वो, और उसके बाद स्लैश डब्ल्यू पी डैश एडमिन और स्लैश लिख के एंटर करना है। <clears throat> मेरे पास लिखा हुआ आता रहेगा क्योंकि मैं कई बार काम कर चुकी हूँ, इसलिए मेरे पास लिखा हुआ आ रहा है। आपके पास भी ऐसे ही लिखा हुआ है तो आप एरो की की मदद से आगे आके और एंटर कर लीजिएगा। ये एंटर करने के बाद आप लॉगिन कर लीजिएगा। और लॉगिन जो है मैंने करवाया अपना डैशबोर्ड और सॉरी लॉगिन जो है मैंने करवाया एडमिन और अपना पासवर्ड देके वो मैंने ओपन करवाया। ये मेरा डैशबोर्ड आ गया है और डैशबोर्ड के ऊपर आप लोगों को मैं ये तमाम इंटरफेस जो है वो अच्छी तरह से समझा चुकी हूँ लास्ट वीडियो के अंदर। पोस्ट मीडिया वगैरह अगर आपको वो देखना है तो लास्ट वीडियो से आप देख सकते हैं। ये इसका आउटपुट आ रहा है। <clears throat> ये मेरी ब्लॉग वेबसाइट है एक, आप देखें। ये मैं आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ कि मैं आपको इसका एक थीम समझाना चाहती हूँ। थीम होता क्या है बेसिकली? थीम ये होता है कि मेरी जो वेबसाइट है वो किस तरह से अपीयर हो। लाइक ये आप लोगों को जो नज़र आ रहा है आउटपुट, या ये जो वेबसाइट ब्लॉग पोस्ट आपको नज़र आ रही हैं, ये क्या है कि देखें यहाँ पर मेरा एक नेविगेशन बार है। This one is called navigation bar. अगर आप लोगों ने मेरी वेब डिज़ाइनिंग की वीडियोस देखी हैं तो आप लोग इस बात से फैमिलियर होंगे, नहीं है तो आप नेविगेशन बार की वीडियो जाके देख सकते हैं कि नेविगेशन बार क्या होती है और किस तरह से हम इसको बना सकते हैं। ये मेरी हॉरिजॉन्टल नेविगेशन बार है। सम टाइम इसको हम हेडर भी कहते हैं, सम टाइम इसको ब्लॉक एलिमेंट के अंदर जो है वो टॉप बार भी कहते हैं और नेविगेशन बार भी कहते हैं। मोस्टली जो है वो नेविगेशन बार है यहाँ पर ये हमारी, और इसके अंदर ये जो ऑप्शंस हैं ये हमारे पेजेस कहलाते हैं, लाइक education का, इस्लामिक, फैशन, ये तमाम मेरे पेजेस हैं। मैं जो भी पोस्ट बनाती हूँ एज़ फार एज़ मैं जो है वो तमाम काम कर लेती हूँ माशाल्लाह से, तो ये आप सबको मालूम है कि मैं तकरीबन तमाम काम कर लेती हूँ, मल्टी स्किल पर्सन हूँ। तो यहाँ पर मैं education, इस्लामिक और फैशन, ब्यूटी या हेल्थ, जिस जिस मुतालिक भी मुझे अपना पोस्ट बनाना होता है तो वो मैं यहाँ पर क्रिएट करके अपलोड कर देती हूँ। ये मेरा होम है, होम का बटन है और ये मेरा सर्च का बटन है और ये आपको इस तरह से पोस्ट नज़र आ रही है डिफरेंट डिफरेंट। यहाँ पर डिफरेंट सेक्शन, यहाँ पे जो ये वर्टिकल सेक्शन है इसके अंदर डिफरेंट फॉलो के जो है वो लिंक्स मैंने यहाँ पर सेट कर दिए हैं। मतलब आप मीडिया पे, सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो करना चाहते हैं या मुझे देखना चाहते हैं तो फेसबुक पे कहाँ मिलूँगी मैं और यूट्यूब वगैरह पे, ये सब यहाँ पर मैंने लिंक्स दे दिए हैं। ये इस तरह का इंटरफेस है कि आप आपकी वेबसाइट जो है वो किस तरह से अपीयर हो। तो ये सब जो है वो थीम्स के थ्रू हम करते हैं। तो इस तरह की बनाने के लिए इससे इसके अलावा कोई और भी थीम आपको लेनी है या कोई और भी अपीयरेंस आपको देनी है तो उसके लिए हमें थीम्स इंस्टॉल करनी होती हैं या थीम्स हम सेलेक्ट करते हैं। तो उसके लिए थीम्स को सेलेक्ट करने के लिए हम अपने अपीयरेंस के सेक्शन में जाएंगे। यहाँ पर ये थीम का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करें। अभी जो थीम्स हैं यहाँ देखिएगा कि ये तीन थीम्स आपको नज़र आ रही हैं। एक्टिव जो है वो 2023 है, 2021, 2022 और ये क्या है, कैसी हैं। <clears throat> माउस पॉइंटर आप इसके ऊपर लेके जाएंगे तो डिफरेंट ऑप्शन आपको शो करेगा। प्रीव्यू प्रीव्यू और डिटेल का, लाइक ये तीन ऑप्शंस आपको शो हो रहे हैं, थीम डिटेल, एक्टिवेट और लाइव प्रीव्यू। मतलब अगर आपको देखना है कि ये थीम जो है किस तरह से वर्क करेगी या इसका प्रीव्यू कैसा नज़र आएगा, और अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन किसी भी थीम को इस्तेमाल करने से पहले उसकी डिटेल्स आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Using theme detail, theme theme detail के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको डिटेल देगा और आप उसको पढ़ सकते हैं, और एक्टिवेट के ऊपर क्लिक करके आप एक्टिवेट करवा सकते हैं। यहाँ से आप ऐड न्यू कर सकते हैं या ऐड न्यू से भी आप न्यू थीम ऐड करवा सकते हैं। चलें नई थीम ऐड करवाते हैं। पहले मैंने 2023 यूज़ कर ली है, फ्लैश यूज़ कर लिया, जीटा यूज़ कर लिया और जीटा जो है वो मुझे पसंद आई है तो मैं जीटा ही यहाँ पर आप लोगों को इंस्टॉल करके दिखाऊंगी और इसी पे काम करेंगे हम इंशाल्लाह। इसके अलावा फ्लैश भी अच्छी है और 2023 भी अच्छी है। इन दोनों को भी मैं चेक कर चुकी हूँ, ये दोनों भी अच्छा आउटपुट देती हैं। अब यहाँ पे सर्च करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। देखें तीन इंस्टॉल हैं, तीनों के ऊपर इंस्टॉल लिखा आ रहा है, टिक हुआ हुआ है और काफ़ी अच्छी अच्छी ज़बरदस्त से आपको टेम्पलेट मिल रही हैं। अब आप अर्निंग करना आपके ऊपर है। अगर आप अपवर्क पे काम कर कर रहे हैं तो आप WordPress इंस्टॉल करके और वेबसाइट जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं WordPress की, और उसका काफ़ी आपको ऑर्डर्स वगैरह मिल जाएंगे अपवर्क के ऊपर, क्योंकि वहाँ WordPress में कंपटीशन अभी कम है।
अच्छा, मुझे जीटा सर्च करने में तो टाइम लग जाएगा, इस तरह से देख लेते हैं। डार्क थीम भी आजकल काफ़ी पॉपुलर है, तो जीटा मैं यहाँ देखें, यहाँ सर्च थीम के बॉक्स में ना मैं यहाँ पर क्लिक करके, वैसे तो जो थीम्स हैं वो 5923 हैं। अब मैं इनमें क्या जीटा को जो है वो ढूंढूँ, तो उस ढूंढने की बजाय मैं यहाँ लिख दूँगी सर्च थीम के अंदर और एंटर करूँगी तो मुझे जीटा की जो थीम है, जीटा से रिलेटेड जो थीम है वो दे देगा। आपको जो भी थीम अगर आपको पहले से पता है कि कौन सी थीम इस्तेमाल करना है, मतलब अगर आप वर्क पे काम कर रहे हो, वहाँ से आप किसी से ऑर्डर ले रहे हैं और वो आपको स्पेसिफाई करता है कि मुझे फलां थीम के ऊपर काम करके दें आप, तो आप उसका नाम लिख के सर्च करवा सकते हैं। जीटा से भी, जीटा जब मैंने लिखा तो यहाँ पर जीटा से मुतालिक भी काफ़ी सारी है, लाइक जीटा सिंपल जीटा है, जीटा स्टोर है, जीटा शॉप है और inspire के लिए है। यहाँ पर जीटा से मुतालिक जो है वो टेन आपको थीम्स जो है वो मिल जाएंगी। मैं सिंपल जीटा को ही यूज़ करूँगी क्योंकि शोकेस योर प्रोडक्ट का बा, की बात कर रहा है। और इसके लिए अभी अगर आप, कोई भी आप थीम जो है वो सेलेक्ट करना चाहते हैं, मतलब अगर कस्टमर ने आपको रिक्वायर्ड नहीं किया, डिमांड नहीं किया कि आप उसको फ़लाँ थीम पे काम करके दें, तो आप ख़ुद से अगर कोई थीम सेलेक्ट करते हैं तो पहले उसकी डिटेल्स जो है वो चेक कर लीजिएगा कि थीम जो है वो क्या कह रही है। जैसे जीटा की जो डिटेल है इसके अंदर ब्लॉग के लिए, बिजनेस के लिए और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, मैं अभी दिखाती हूँ थोड़ी देर में आपको। और इंस्टॉल पे क्लिक करके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। पहले आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी, उसके बाद जो है प्रीव्यू का बटन है और प्रीव्यू के बटन से आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं। चलें डिटेल में आप लोगों को दिखा देती हूँ। डिटेल कुछ इस तरह की है, यहाँ पर इसकी सारी डिटेल गिवन है, आप इसको पढ़ लीजिएगा और पढ़ के ही काम कीजिएगा। लाइक शॉपिंग के लिए, कॉरपोरेट के लिए, स्टोर के लिए, एजेंसी के लिए, पोर्टफोलियो के लिए, restaurant, wedding, hospital, school, interior, बहुत सारे हैं इसके अंदर। और Blogs के लिए भी है, ये Blogs लिखा हुआ है यहाँ पर, और जो मुझे बेसिकली Blogs के लिए ही चाहिए। योगा रेज्यूम है, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर गिवन हैं। काफ़ी जो है वो वेरिएशन इसके अंदर है, इसीलिए मैंने इसको सेलेक्ट किया है, चूज़ किया है, ताकि आप लोग जो जिस निश पे भी काम करना चाहते हैं वो जीटा के ऊपर आप लोग आराम से काम कर सकते हैं। तो इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। अच्छा, बिजनेस जीटा है, एजेंसी जीटा है, ग्रोसरी जीटा है।
तो जीटा को इंस्टॉल कर लेते हैं और नीचे क्या है, फ्रीली नहीं, चलें बस जीटा को ही इंस्टॉल करते हैं हम लोग। जीटा के ऊपर मैं माउस पॉइंटर लेके आऊँगी, इंस्टॉल का ऑप्शन है तो इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करें, ये इंस्टॉल होगा, टाइम लेगा थोड़ा सा depending on your network internet connection. ये देखें अब ये इंस्टॉल हो गया, तो ये एक्टिवेट का ऑप्शन दे रहा है मुझे। अब मैं इसको एक्टिवेट करवाऊंगी तो ये मेरे अपीयरेंस के डैशबोर्ड के अंदर आ जाएगा। देखें यहाँ पर पहले तीन थीम्स थी, अब ये चार थीम्स हो गई हैं। और आ, मैं आउटपुट भी चेक करवा देती हूँ। पहले जो है वो मेरा 2023 का थीम जो है वह एक्टिवेट था, तो उसका आउटपुट कुछ और आ रहा था। आप लोगों ने प्रीवियस वीडियोस के अंदर देखा होगा, अभी मैं दिखाती हूँ तो वो भी आप देख लीजिएगा किस तरह से आउटपुट आ रहा था। मज़ीद भी मैं आपको करके दिखा देती हूँ, कोई भी एक जो है ना यहाँ से ले लेते हैं। ओके, इसको देखें, एक और जो है वो थीम है, ये भी अच्छी लग रही है, ड्रीम क्रिएट सक्सेस वगैरह की। और इसको इंस्टॉल करवाते हैं हम। इंस्टॉल करवा के जब हमारे पास एक्टिवेट का बटन आएगा तो इसको हम एक्टिवेट करवा देंगे। ओके, इट इज़ इंस्टॉलिंग. ठीक है जी, अब इसको एक्टिवेट करवाते हैं तो मेरे डैशबोर्ड पे पांच अपीयरेंस के सेक्शन में पांच डिज़ाइंस जो है आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए इसने तीन डिज़ाइंस दे दिए हैं उस सेक्शन, उस डिज़ाइन, उस कॉलिब्री की जो मेरी थीम थी जो मैंने इंस्टॉल किया था उसमें भी मज़ीद इसने तीन डिज़ाइन दे दिए हैं। मैंने मॉडर्न को सिलेक्ट करके स्टार्ट विद सेलेक्टेड डिज़ाइन से क्लिक करके काम स्टार्ट करना है, इसको एक्टिव करवा लेना है। अभी देखें जीटा जो है वो एक्टिवेट करवाती हूँ मैं, क्योंकि मुझे जीटा पे काम करना है इसलिए मैंने जीटा को एक्टिवेट करवाया। और अब मैं आपको इसका आउटपुट दिखाती हूँ थोड़ी देर में। एक second, I am just checking. हाँ जी, पांच थीम्स ही हैं और जो पहले वाली थीम थी वो मैंने एक्टिवेट हुई हुई थी, जो इसके बिल्कुल बराबर में आप लोगों को नज़र आ रही है ये वाली थीम। इसको मैंने आ, आ, किसी भी थीम को अगर आपने लेना है तो बस उसको जाके एक्टिवेट कर दें, दूसरी खुद ब खुद डीएक्टिवेट हो जाएगी। जैसे 2023 डीएक्टिवेट हो गई थी और जीटा एक्टिवेट हो गई थी, इसी तरह से मैंने ये करवाया। यहाँ देखें जब मैंने 2023 की टेम्पलेट ली हुई थी तो आउटपुट जो है वो कुछ इस तरह का नज़र आ रहा था। इसको रिफ़्रेश करूँगी, जीटा मैं एक्टिवेट कर चुकी हूँ। अब मैं इसको रिफ़्रेश करूँगी तो अकॉर्डिंग टू जीटा टेम्पलेट मेरा आउटपुट आएगा। ये देखिए इस तरह से।
कि यहाँ पर जो है वो मेरा लोगो आएगा, यहाँ पर एक सैम्पल पेज नज़र आ रहा है, यहाँ पे मेरी सारी पोस्ट नज़र आएंगी और यहाँ पर भी डिफरेंट कैटेगरीज हैं, लाइक सर्च की, पोस्ट की, कमेंट्स वगैरह की। ठीक है जी, तो अभी तो ये सिंपल यहाँ पे ना मैंने कोई पोस्ट लगाई है, ना ही कोई कमेंट है, ना ही मैंने अभी कोई इनपुट दिया है, कोई भी इनपुट नहीं दिया, इवन कि मैंने लोगो तक नहीं लगाया है। तो फ़िलहाल ये ऐसी ही नज़र आ रही है। हम सबसे पहले पेजेस क्रिएट करेंगे ताकि हम इसको कैटेगराइज कर सकें, मज़ीद मॉडिफाई कर सकें, कस्टमाइज़ कर सकें अपनी टेम्पलेट को। अच्छा, आ, मैं आप लोगों को डी सेक्शन में भी ले जाती हूँ अपने फाइल फोल्डर के ना, वहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से ये पांचों थीम जो है वो वहाँ पर मेरी वन लेडी आर्मी के फोल्डर के अंदर मौजूद हैं। अच्छा, आप लोग जो भी यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे ना अपनी थीम को, वो सब आपके कंप्यूटर के फोल्डर में जहाँ पर मैंने डी में आप लोगों को बनवाया था वहाँ पर नज़र आएंगे। अभी मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। यहाँ पर बाकी तमाम चीज़ें जो हैं आप लोगों को थीम्स डिटेल देख के मिल जाएंगी कि आप किस तरह से इसको कस्टमाइज़ करें। कस्टमाइज़ करना है तो क्या करेंगे, वेजेट्स हैं इसके अंदर, मेन्यूज़ हैं, हेडर है, बैकग्राउंड है, जीटा ऑप्शन है। ये तमाम ऑप्शंस आप लोगों को मिल जाएंगे और जो डिटेल मैंने आप लोगों को पहले दिखाई थी वो डिटेल सारी यहाँ पे भी मिल रही है। ठीक है जी, इसके अलावा आप यहाँ से भी इन डिटेल्स वगैरह को आप देख सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। जब भी आपने मॉडिफाई करना हो और कोई प्रॉब्लम हो तो इन डिटेल्स को लाजमी पढ़ लीजिएगा। पढ़ने का मेरे पास टाइम नहीं है अभी, आप लोगों के लिए शॉर्ट वीडियो बनानी है तो जल्दी जल्दी हम इसको आगे काम करते हैं। आप कोई भी थीम लें, पढ़ के करिएगा, कोई भी प्रॉब्लम हो, मतलब अगर किसी ने डिमांड करी कि आपको फ़लाँ थीम पे काम करके देना है और उस थीम में कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, इनबॉक्स करके पूछ सकते हैं। इनबॉक्स कर लीजिएगा ताकि मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूं प्रॉपरली और आप लोगों को ही उसका जो है रेफरेंस मिल सके। जितनी भी बात आप करेंगे वो तमाम आप मेरे और आपके दरमियान रहेगी। अच्छा, ये देखें यहाँ पर डी में जैम के फोल्डर के अंदर आके जो मैंने अपना एच टी डॉक्स के अंदर अपनी वेबसाइट का मैंने फोल्डर बनवा बनाया था, ये वन लेडी आर्मी वाला थर्ड वन, ये इसके ऊपर डबल क्लिक करें। अब मैं जाऊंगी आई थिंक एडमिन में कंटेंट में चलें चेक कर लेते हैं। एडमिन में गए तो यहाँ थीम का ऑप्शन नहीं आ रहा। बैक टू कंटेंट, हाँ यहाँ पे देखिए थीम का ऑप्शन है, इस पर डबल क्लिक करें तो आप देखें कि यहाँ पे आपको ये पांच थीम्स मिल रही हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है जी, तो मैं यही बता रही थी कि यहाँ जो भी थीम आप इंस्टॉल करेंगे वो यहाँ पर भी इंस्टॉल हो जाएगी आपके अपने फोल्डर के अंदर। आपने मेन चेंजेस अगर कोई करवानी है अकॉर्डिंग टू यूजिंग कोडिंग तो आप यहाँ से भी करवा सकते हैं। लाइक अगर कोई कहता है कि कलर चेंज करें या स्टाइल चेंज करें या और भी कोई चेंजेस करवानी है तो आप यहाँ से करवा सकते हैं। तो जो मैंने शुरू में आप लोगों से कहा था कि कोडिंग आनी ज़रूरी है। WordPress इंस्टॉल करने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप कोई जाहिल बंदा बैठ के जो है वो वेबसाइट बना ले। लेवल होता है हर एक का, जाहिल बंदा ये काम बिल्कुल नहीं कर सकता है। ठीक है जी, यहाँ तक समझ में आ गया होगा उम्मीद करती हूँ। नेक्स्ट क्लास तक के लिए अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह हम पेजेस पढ़ेंगे। Take care.